Hello मेरी मॉलिक्यूल्स आर्मी, कैसे हो आप सब लोग? मैं हूं अनुभा गौर, आप सबकी chemistry master teacher at Vedantu, आपकी एजी मैम, और आपके लिए फिर से एक इम्पॉर्टेंट सेशन में लेके आई हूँ। स्टूडेंट्स, जब NEET ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का एग्जाम हुआ उसके बाद से ही हमारी प्रेडिक्शन शुरू हो गई थी कि इस साल NEET की कट ऑफ कितने जाने वाली है। आप सबको पता होगा एन एम सी का जो राउंड वन है अभी ऑलरेडी क्लोज हो चुका है, यानी कि जो कट ऑफ गई है वो हमें ऑलरेडी पता है कि कितने नंबर पे आपको GMC मिलेगा and what is the safe score. आज मैं आई हूँ आपको ये बताने के लिए कि आप सेकेंड राउंड की जो काउंसलिंग है, थर्ड राउंड की काउंसलिंग में क्या रैंक एक्सपेक्ट कर सकते हो और कितने MARKS एक्सपेक्ट कर सकते हो, ताकि तुम समय रहते प्लान बना लो कि तुम्हें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल रहा है, नहीं तो क्या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की तरफ जाना चाहिए, ड्रॉप लेना चाहिए। That is definitely your decision. But मुझे बताते हुए बहुत प्राउड हो रहा है कि जो हमने प्रेडिक्शन इस चैनल पे NEET मेड ईजी पे की थी, वही प्रेडिक्शन का रिजल्ट हमें राउंड वन की कट ऑफ में देखने को मिला है। और I prepared you before that also कि हाँ क्या होने वाला है। I hope आपने वो वीडियोस देखे होंगे और अच्छे से अपने आप को प्रिपेयर कर लिया होगा मेंटली भी और अपने स्कोर के साथ कंपेयर करके रखा होगा। तो चलिए फिर से जानते हैं कि अभी भी मौका है तुम्हारे पास किसी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज का कि नहीं। ए I Q का राउंड टू राउंड थ्री कैसे क्लोज होगा, ये सिर्फ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री नहीं, अगर आप ट्वेल्थ में हैं अगले साल NEET देंगे तो आपके लिए भी ज़रूरी है कि आपको आइडिया लग गया कि दो साल से क्या पैटर्न चला आ रहा है, कितने पे हमारी कट ऑफ क्लोज हो रही है, so that you guys can prepare well also, और आप अपना टारगेट जो स्कोर है वो सेट कर सके। चिपका ले बड़ा बड़ा, इतना तो लेके आना ही पड़ेगा, <laughs> ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। But how about liking the video. इस चैनल पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, सारी NEET से रिगार्डिंग न्यूज़ मिलती है, सारा पावर पैक्ड मोटिवेशन मिलता है, जितना इंपॉर्टेंट प्रेडिक्शन करने हैं आपको प्लान करने के लिए NEET के एग्जाम वो सब होते हैं, स्ट्रैटेजी सेशन होते हैं, पढ़ाई जो है वो होती है, क्योंकि NEET मेड ईजी हम पूरी कोशिश कर रहे हैं NEET की जर्नी को आपके लिए सुपर आसान बनाने के लिए। सारे NEET अभ्यास की जो सीरीज़ के सेशन है सुपर इंपॉर्टेंट है। I hope आप कोई भी मिस नहीं कर रहे हो, तो थम्स अप बटन ज़रूर दबाए रखना, because आप कोई भी इंपॉर्टेंट सेशन मिस करोगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर ढूंढते फिरोगे, है ना। सो do follow that. उसके लिए नोटिफिकेशन कैसे आएगा? जब आप चैनल पे सब्सक्राइब करोगे, है ना। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लो। I am telling you, ये आपको नुकसान तो बिल्कुल नहीं देगा, फ़ायदा ही फ़ायदा ज़रूर देगा, ठीक है। तो चलिए फिर डिस्कस करते हैं सारी के सारी नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगी स्टूडेंट्स। एन एम सी की खुद की वेबसाइट पे। यहाँ देखो मेडिकल काउंसलिंग कमेटी, अब इसको एम सी सी के नाम से भी आप जानते हो, ठीक है। एन एम सी हमारा बोर्ड है, है ना, नेशनल मेडिकल काउंसलिंग, और इसके थ्रू आपको यहाँ पे मिलेगा that is medical counselling committee. वो कमेटी है जो पूरी ये ऑर्गेनाइज करा रही है, ठीक है। तो एम सी सी के इस वेबसाइट पे यहाँ पे करंट इवेंट्स का ऑप्शन होता है। करंट इवेंट्स में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से क्या लिखा हुआ है बच्चों, प्लीज ध्यान से देखिए क्या लिखा हुआ है। यहाँ लिखा है फाइनल रिजल्ट राउंड वन, लिखा हुआ है ना फाइनल रिजल्ट राउंड वन, तो वो मैं आपको बता दूंगी, पर चलो पिछले साल से कंपेयर करके देखते हैं पिछले साल कितनी कट ऑफ गई थी। तो NEET दो हज़ार बाईस की जो कट ऑफ थी ना, वो कुछ इस तरीके से थी कि अगर आप जनरल कैटेगरी में बिलोंग करते हैं और राउंड वन में seventeen thousand four hundred two ये वाली जो है रैंक पे आपका पहला राउंड क्लोज हुआ था। अगर आपकी इससे ऊपर रैंक है या इतनी रैंक है तो आप G M C government medical colleges के थ्रू ऑल इंडिया में कहीं भी कॉलेज ले सकते हैं, है ना। राउंड टू की बात करूं twenty thousand and four, and अगर मैं राउंड थ्री की बात करूं जिसको पहले मॉपअप राउंड के नाम से जाना जाता था, लेकिन अब इस साल से इसको राउंड थ्री के नाम से ही हम जानते हैं, वो वाली कट ऑफ थी twenty two thousand two thirty seven. Okay, अगर आप जनरल नहीं ओ बी सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, राउंड वन की कट ऑफ गई थी eighteen thousand and thirty four. E W S economically weaker section, जो जनरल कैटेगरी के ही लोग हैं लेकिन इकोनॉमिकल कंडीशन उनकी अच्छी नहीं है, they are not very strong, तो उनके लिए कट ऑफ गई थी eighteen thousand nine eighty eight nine eighty nine. S C के लिए eighteen thousand three hundred and five, S T के लिए that is like comparatively high, that is one lakh twenty three thousand and seventy one. Round two कहाँ पे क्लोज हुआ था? ओ बी सी के लिए twenty thousand three sixty nine and round three close हुआ था कुछ twenty three thousand two hundred and two. बहुत ज़्यादा डिफरेंस जो होता है ना स्टूडेंट्स, यहाँ तक नहीं होता राउंड टू में when it talks about general category या O B C category. E W S में देखो राउंड टू क्लोज हुआ है twenty one thousand five fifty three, लेकिन राउंड थ्री क्लोज हुआ है twenty two thousand three thirty eight. पर यह भी एक्सपेक्ट करिए राउंड थ्री में, क्योंकि मॉपअप राउंड होता है एक तरीके से, बहुत कम सीट्स होती है जो अवेलेबल होती है कि भाई राउंड वन तक मोस्टली गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की सीट तो भरी जाती है, राउंड टू में फिर भी पॉसिबिलिटी है, राउंड थ्री तक आते आते कुछ चुनिंदा सीट्स ही बाकी होती है कि अगर किसी ने पहले दूसरे में एडमिशन नहीं लिया, ड्रॉप कर दिया, दो तीन सीटें हो सकती है कहीं कहीं अवेलेबल हो, वो भी हर एक कॉलेज के लिए अवेलेबल नहीं होती। तो यहाँ तक आस लगाना, जस्ट टेलिंग you frankly, थोड़ा आप चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है। फिर भी हाँ पॉसिबिलिटीज होती है कुछ सीट्स की if you are lucky enough. S C के लिए one lakh three thousand seven seventy six था round two and round three था one lakh nineteen thousand one lakh nineteen thousand seven ninety three. S T category के लिए राउंड टू क्लोज हुआ है one lakh thirty one thousand nine sixty four. यहाँ आप कंपैरिजन देखिए, यहाँ पे तो काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, और यहाँ पे one lakh fifty one thousand eight forty six ये रिजल्ट था राउंड I mean NEET दो हज़ार बाईस का, ठीक है। अब इसको कंपेयर करेंगे इस साल से कि इस साल में कितने चेंजेस हमें देखने को मिले हैं। तो ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के राउंड वन का रिजल्ट है बच्चों। ये जो पहला जो राउंड होता है जिसमें अगर आपको सीट मिल गई, you are the safest one, तो वो ये है कि जनरल के लिए ये रैंक क्लोज हुई है nineteen thousand three ninety six पे, और स्कोर गया है सिक्स हंड्रेड सेवनटीन। हमने प्रेडिक्ट किया था सिक्स हंड्रेड सेवनटीन से एटीन ये जाएगा और यही हुआ है बच्चों। मैं आपको बता दूं, आप बोलोगे मैम पिछले साल से तो ना ज़्यादा रैंक पे भी मेरे को मिल रहा है कॉलेज, तो अब देखो यहाँ पे पिछले साल में जनरल में seventeen thousand four hundred two थी, इस साल ज़्यादा रैंक गई है जनरल की nineteen thousand three ninety six. पर मैं आपको बता दूं इस साल पंद्रह परसेंट ज़्यादा बच्चों ने NEET का एग्ज़ाम दिया था, इस साल ज़्यादा बच्चे NEET क्वालिफाई किए हैं और स्कोर में भी काफ़ी खासा डिफरेंस था। अगर कोई बच्चा छः सौ तेईस के आसपास स्कोर कर रहा है, उसका जनरल में कुछ जो रैंक आ रही है साढ़े सत्रह हज़ार आ रही है, छः सौ तेईस के आसपास जनरल की बात करूँ तो मैं, तो अगर आप ये इमेजिन करो यहाँ पे ये डिफरेंस भी तो रखना है आपको कि साढ़े सत्रह हज़ार आपको छः सौ तेईस पे मिल रही है। तो रैंक का जो नंबर है ना वो ज़रूर बढ़ गया, लेकिन MARKS उतने ही हैं। मेरा मेरे को ये कहना है रैंक का नंबर ज़रूर बढ़ गया सेवनटीन थाउजेंड से नाइनटीन थाउजेंड, पर जब मैं MARKS की बात करूँ ना, MARKS इस बार ज़्यादा गए हैं क्योंकि ज़्यादा MARKS पे आपको रैंक ज़्यादा मिली है, बट पिछले साल पे उन उसी MARKS पे आपको कम रैंक मिली थी। तो बस यही चेंजिंग फैक्टर है, MARKS वाइज बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया, ठीक है, MARKS वाइज बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आया। छः सौ सत्रह इस बार गया है राउंड वन, ओ बी सी के लिए छः सौ सोलह गया है, मैंने पहले भी बताया था ऑलमोस्ट सेम जाता है when it comes to general and O B C. अगर मैं ई डब्ल्यू एस की बात करूं छः सौ तेरह है, अगर मैं एस सी की बात करूं पाँच सौ नौ है, एस टी की बात करूं चार सौ उनहत्तर है। एक बच्चे ने मुझसे सेशन में भी पूछा था मैम मेरे चार सौ साठ नंबर हैं और मैं एस टी कैटेगरी से हूं, क्या पॉसिबल है? तब मैंने बच्चे को यही बोला था कि बेटा राउंड वन में ज़रूर मुश्किल हो सकती है, राउंड टू से थ्री में आपको पॉसिबिलिटी है और आप यहाँ पे देख भी रहे हो, that is what is true. तो ये आपको वेबसाइट पे मिलेगा एम सी सी की, ठीक है। एन एम सी हमारा कमीशन है, एम सी सी की जो कमेटी है वो ये रिजल्ट देती है और वो रिजल्ट आ गया राउंड वन का। अब अगर आपको लग रहा है कि मैम मैं कब तक वेट करूं, क्या मुझे राउंड थ्री तक वेट करना चाहिए, मेरे इतने नंबर हैं, ठीक है, तो मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता देती हूँ round two and round three की। राउंड टू की कट ऑफ सुन लीजिए ज़रा। जनरल के लिए मैं रैंक भी बता रही हूँ, मैं आपको क्या बता रही हूँ, स्कोर भी बता रही हूँ। Twenty three thousand four thirty five we are predicting और छः सौ दस नंबर तक ये जा सकता है। O B C twenty three thousand four seventy three, approximately same, कुछ खास आपको डिफरेंस नहीं मिलेगा। E W S twenty four thousand eight eighty, छः सौ सात number. S C one lakh fourteen thousand eight thirty eight, four ninety four number. S T one lakh fifty two thousand four forty six. तो अगर अभी कोई बच्चा है जो बोल रहा था मेरे चार सौ साठ नंबर है, तो राउंड टू में आपके चांसेस हैं इस एस टी कैटेगरी में, ठीक है, आपको समझ आ गया।
तो one of my own relative, उसका स्कोर छह सौ तेईस था, तो I think round one में उसके लिए पॉसिबिलिटी थी। एक बच्चे ने मुझसे ये भी पूछा था कि मैम मेरे नंबर छह सौ दस हैं, छह सौ दस पे मैं क्या इमेजिन करूं, मेरे को कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिल सकता है? Result is in front of you, round two. But हाँ, डेफिनेटली सीट्स जो है पहले राउंड में आधी से ज़्यादा बढ़ जाती है तो वो कम हो जाएगी, ठीक है, पर इस पर भी आपके चांसेस हैं। राउंड थ्री एक्सपेक्ट कर लेते हैं, जिसको पहले मॉपअप राउंड के नाम से जाना जाता था, अब इसको राउंड थ्री के नाम से ही जाना जाता है। जो लास्ट राउंड है वो सेम है, that is stray vacancy round. आप सबको पता ही होगा कुछ रूल्स चेंज हो गए हैं। रिसेंटली मैंने उस पर वीडियो भी बनाया था कि एन एम सी के नोटिस पे आया है कि क्या रूल्स हमने चेंज किए हैं काउंसलिंग से रिगार्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे हम इमेजिन कर रहे हैं round three, again possibilities of getting a seat is very less क्योंकि सीट्स बहुत लिमिटेड होती है। तो देख लीजिए twenty five thousand four forty two, छः सौ छः नंबर, छः सौ छः हम ओ बी सी के लिए आ, मान के चल रहे हैं, twenty five thousand six sixty eight, E W S जो है twenty six thousand five twenty nine and छः सौ चार number, S C four seventy nine and S T four forty three with the rank of one lakh seventy two thousand three twenty eight. तो ये हमारा प्रेडिक्शन है। इसके बाद स्ट्रे वैकेंसी तो पूरे इंडिया में कहीं दो चार सीट्स निकलती है, तो आप इमेजिन करके चलिए यहाँ तक फिर भी चांसेस है, अगेन लेस प्रोबेबिलिटी बट फिर भी चांसेस हैं, ठीक है। तो सेफ स्कोर था जो हमने पहले प्रेडिक्ट किया था, जो हमने देखा भी है बच्चों, this was your safe score. मैंने बोला था छह सौ सत्रह अठारह से ऊपर नंबर है, that is your safe score and that happened also. फिर हमने बोला था छह सौ बारह के पास जाएगा, बट थोड़ा और कम हम इस बार इमेजिन करके चल रहे हैं रिजल्ट देख के छह सौ दस के आसपास जाएगा एंड यहाँ पे छह सौ छह। ये सेफ स्कोर है बट इसकी प्रोबेबिलिटी फिर भी कम है। Now I hope you have fair idea अपनी कैटेगरी वाइज कि आपको वेट करना चाहिए कि नहीं, बट डेफिनेटली अपनी स्टेट की काउंसलिंग में ज़रूर बैठना। ये भी याद रखिए कि कुछ स्टेट की cut off all India counselling से भी ज़्यादा जाती है, जैसे राजस्थान की बात करें, केरला की बात करें, यू पी की बात करें, इवन हरियाणा की बात करें फॉर that matter. तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा कि आप ये मिस ना करें और अपने पसंद का कॉलेज, चाहे आपको अपने शहर में ना मिले, अपने डिस्ट्रिक्ट में ना मिले, अपने स्टेट में ना मिले, पर दूसरे स्टेट में तो मिल ही सकता है ना। तो ये चांसेस को बिल्कुल भी आप लोगों को नहीं खोना है। अच्छे से प्लान करिए और मन बना लीजिए कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं, ताकि अगर अगले साल भी आप प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप टाइम को वेस्ट ना करें। बहुत मुश्किल होता है Move On करना लाइफ में, स्पेशली uh, जब आपने अपना टाइम इन्वेस्ट किया हो, चाहे वो रिश्ते हो, चाहे वो आपका रिजल्ट हो, मेहनत हो। बट याद रखिए वो चीज़ें ना आपको बहुत कुछ सिखा जाती है, रिश्ते हो, चाहे मैं बात करूँ आपकी मेहनत की, क्योंकि मेहनत कभी ज़ाया नहीं जाती। This will really help you. तो अगर ऐसा है तो प्लीज़ Move On, आगे बढ़िए, मेहनत करिए और अपने ऊपर भरोसा जो है बनाए रखिए। You can still do it.
आज के लिए इतना ही। I hope it's helpful. Do let me know आपका स्कोर क्या बन रहा है ये भी, और अगर आप दो हज़ार चौबीस में देने वाले हैं तो अपना स्कोर ज़रूर बता देना, टारगेट स्कोर कि यो एजी मैम टारगेट स्कोर है ये, NEET फोड़ेंगे। All right, hasta la vista, take care students.